हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है इस चैनल में। और आज हम बात करेंगे instagram पर आप अपना Password kaise change कर सकते हो। अगर आपको Password नहीं पता है फिर भी आप अपना Password change कर सकते हो। अगर आपको Password पता है तब भी आप इसे चेंज कर सकते हो। इजी प्रोसेस के साथ बताऊंगा आज, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपना instagram को ओपन कर लेना है। देख सकते हो मेरे सामने मेरा instagram ओपन हो चुका है। अब सिंपल सा मेरी प्रोफाइल पर मैं आ चुका हूँ, आपको भी अपने प्रोफाइल पर आ जाना है। उसके बाद आपको ऊपर एक थ्री डॉट का आइकन मिलेगा, इस थ्री डॉट के आइकन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऊपर आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, सिंपल सा इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको काफ़ी सारे यहाँ ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। पहले instagram के इसमें अलग ऑप्शन दिखते थे, बट जब से अपडेट हो चुका है instagram अकाउंट, तो सब जब से ये प्रॉब्लम पूरी हो दिखने के लिए मिल रही है, जिससे अब आपको जो भी आपका Password change करना है वो ऑप्शन यहाँ नहीं दिख रहा है, तो इसे हमको ढूंढना होगा। उसके लिए सबसे पहले आपको वो ऑप्शन मिलेगा अकाउंट सेंटर का, सिंपल इस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर जैसे क्लिक कर दूंगे तो यहाँ देखो काफ़ी सारे आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। जस्ट आप उसको स्क्रॉल करना है नीचे और देख सकते हो यहाँ आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। जैसा कि देख सकते हो अकाउंट सेटिंग में account, personal detail, password and security, उसके बाद your information and permission at performance. आपको क्या करना है, अगर आपको अपना Password change करना है तो सिंपल से आपको Password एंड सिक्योरिटी पे क्लिक कर देना है। इसके लिए आपको देखो सबसे पहले क्लिक करने के बाद आपको यहाँ तीन ऑप्शन आ रहे हैं ऊपर। सबसे पहला ऑप्शन आ रहा है चेंज Password का, तो सिंपल से आपको चेंज Password पे क्लिक कर देना है। देख सकते हो मैं चेंज Password पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपको एक ऑप्शन आ चुका है आईडी का, जो भी आपकी आईडी है उस पर सिलेक्ट कर देना है आपको। तो जैसे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, देख सकते हो आपके सामने यहाँ ऑप्शन आ चुका है चेंज Password का। अब नीचे आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, एक करंट Password, न्यू Password और एक है रीटाइप न्यू Password. बट आपको पहला आपका करंट Password ये याद नहीं है तो उसे आपको कैसा करना होगा। अगर आपको याद होगा तो आप यहाँ से सिंपल सा करंट Password डाल के दो, आपका जो भी न्यू Password है आप फिल कर सकते हो। बट मुझे Password पता नहीं है, इसके लिए मैं क्या करूँगा, एक नीचे ऑप्शन है फॉरगेट your password का, सिंपल से इस पर क्लिक कर देना है आपको। देखिए जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ नीचे एक ऑप्शन आ रहा है वी सेंड ईमेल टू, जो भी आपकी ईमेल आईडी आपकी लिंक होंगी उस पर आपको एक ईमेल चला जाएगा। सिंपल सा मैं आपको ईमेल बता देता हूँ कैसा आएगा। तो देख सकते हो सिंपल सा मुझे यहाँ एक ईमेल आ चुका है। देख सकते हो यहाँ एक ऑप्शन आ चुका है रीसेट your password के जैसा ईमेल आ चुका है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ देख सकते हो यहाँ मेरी आईडी भी लिखी हुआ आ चुकी है। देख सकते हो ये, ये आईडी का नाम है। सिंपल सा देख सकते हो यह एक ऑप्शन आ चुका है और Password रीसेट का। अब सिंपल सा आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा होगा, देखो यहाँ रीसेट Password का। सिंपल सा आप इस पर क्या करना है, क्लिक कर देना है। जिसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको instagram पर क्लिक करके रखना है। जैसे आप instagram पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने देखो एक नया डैशबोर्ड आएगा, क्रिएट अ स्ट्रॉन्ग Password. अब इसको आपको नीचे देखो एक ऑप्शन मिल रहा है न्यू Password और एक है न्यू Password अगेन। तो सिंपल से यह मुझे करंट Password का ऑप्शन आ नहीं रहा है, मतलब मुझे बस यह नया Password डाल देना है। जो भी आपको Password सेट करना है उसको जो भी Password नया डाला उसके बाद डबल उसको नीचे फिल कर देना है, आपका यहाँ से Password change हो जाएगा। चलिए मैं आपको Password change करके ही दिखा देता हूँ।
तो वो देख सकते हो फिलहाल में मैंने यहाँ से Password डाल दिया हूँ। उसके बाद नीचे का ऑप्शन आ रहा है मुझे रीसेट Password का। सिंपल सा रीसेट Password पे जैसे क्लिक करता हूँ आपके सामने यहाँ जस्ट सेकंड के सामने आपके सामने ही चेंज होने वाला है मेरा Password instagram का। और बिना किसी मैंने यहाँ कोई Password याद नहीं था, फिर भी मैंने यहाँ से इसे Password change कर रहा हूँ। तो सिंपल सा हमें यहाँ कुछ देर वेट करना होगा। देख सकते हो फाइनली यहाँ से मेरा अकाउंट ही लॉगिन हो चुका है। बस मैंने यहाँ से Password change करा, ना ही कुछ डाला, ना ही अकाउंट डाला, ना ही नंबर डाला, बिना इसके कोई देखो या मेरी आईडी भी लॉगिन हो चुकी है ऑटोमेटिकली। तो इस तरीके से आप अपना Password change कर सकते हो। अभी बात करते हैं कि आपकी जो भी ईमेल आईडी है उसमें आपको नहीं दिख रही है, आपका कौन सा मोबाइल नंबर है, लिंक है, वो नहीं समझ में आ रहा। सबसे पहले आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक करके थ्री डॉट पर क्लिक करना है, आपको ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का। सिंपल से इस पर क्लिक करके आपको अकाउंट सेंटर पर चले आना है। अकाउंट सेंटर पर जाने के बाद आपको सिंपल से क्या करना है, अकाउंट डिटेल पर क्लिक करना है। अकाउंट पर जैसे क्लिक करोगे आपके आईडी पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप अपनी आईडी पे क्लिक कर दोगे तो सिंपल से आप यहाँ पर्सनल डिटेल पे भी क्लिक करोगे तो भी आपको यहाँ से देखो आपकी ईमेल आईडी और आपका जो भी मोबाइल नंबर लिंक है वो सारा यहाँ से दिख जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने ईमेल आईडी और Password देख सकते हो और सिंपल से अपना Password change कर सकते हो, वो भी कुछ चंद सेकंड के अंदर। और इस वीडियो को देखने के बाद आपका Password ईजिली चेंज हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी वीडियो के साथ। Thank you for watching.